Bigg Boss 15 खत्म होने में कुछ ही दिन बचे हैं, हर कोई अपने पसंदीदा कंटेस्टेंट को सपोर्ट करने में लगे हैं। बता दें, हाल ही में घर में फैमिली वीक हुआ जहां सभी को अपने परिवार से बात करने का मौका मिला, लेकिन इस बीच करण कुंद्रा पर गौहर का गुस्सा फूटा। बता दें, Gauhar Khan ने जब करण कुंद्रा को प्रतीक सहजपाल की मां से बात करते हुए देखा तो उन्हें करण कुंद्रा का बर्ताव बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, जिस पर Gauhar Khan ने ट्वीट करके अपनी नाराजगी जाहिर की। Gauhar Khan ने ट्वीट करते हुए लिखा, काश करण के पास इतनी हिम्मत होती कि वो प्रतीक की मां के मुंह पर उन्हें बेवकूफ कह सकते। पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी के भतीजे और उसके सहयोगियों के ठिकानों पर प्रवर्तन निदेशालय की छापेमारी के दौरान कुछ प्रॉपर्टी के कागजात और पैसे मिले हैं। बताया जा रहा है कि इन ठिकानों पर छानबीन के दौरान छह करोड़ रुपए से ज्यादा बरामद हुए हैं। सीएम चन्नी के भतीजे भूपिंदर सिंह के लुधियाना स्थित ठिकाने पर छापेमारी की गई थी। इस छापेमारी में करीब चार करोड़ रुपए मिले हैं। इसके अलावा लुधियाना में ही संजीव कुमार के ठिकाने पर जांच पड़ताल के दौरान दो करोड़ रुपए मिले हैं। यह मामला अवैध खनन से जुड़ा हुआ है। Haryana में Indian Oil Corporation लिमिटेड की एक रिफाइनरी से निकलने वाले गैस की वजह से किसानों की फसल को नुकसान पहुंचा है। के पानीपत में स्थित रिफाइनरी के नजदीक बसे छह गांव के किसानों ने यह दावा करते हुए मुआवजे की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन किया है। इन किसानों का कहना है कि रिफाइनरी से निकलने वाले जहरीली गैस की वजह से करीब 1500 एकड़ में लगी उनकी फसल को नुकसान पहुंचा है। कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों के बीच Karnataka में महामारी के protocol के पालन को लेकर नया विवाद खड़ा हो गया है। कोरोना से बचाव के लिए मास्क को अहम माना जा रहा है, लेकिन इसके उलट Karnataka के मंत्री उमेश Katti ने मास्क पहनने से इनकार कर दिया है। मास्क नहीं पहनने के बाद सवालों से बचने के लिए उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सहारा भी ले लिया। राजस्थान में भाजपा प्रदेश महामंत्री व रामगंज मंडी से विधायक Madan Dilawar ने एक बार फिर कांग्रेस को लेकर विवादित बयान दिया है। विधायक ने हिंदू और हिंदुत्व को अलग बताने वालों को मूर्ख कहा है। दिलावर सिर्फ इतने पर ही नहीं रुके, उन्होंने राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को हिंदुओं का दुश्मन बता डाला। Ankita Lokhande और विक्की जैन की शादी को एक महीने से अधिक का समय हो चुका है। Ankita Lokhande ने शादी के बाद कई त्योहार विक्की जैन के साथ मनाए। हाल ही में अंकिता ने सोशल मीडिया पर अपनी और विक्की जैन की एक थ्रोबैक तस्वीर साझा की। बता दें, यह तस्वीर काफी पुरानी लग रही है और Ankita Lokhande और विक्की जैन कैजुअल कपड़ों में नजर आ रहे हैं। दोनों ही काफी यंग और खुश लग रहे हैं। कैमरा के लिए पोज करते हुए दोनों के चेहरे पर एक लंबी मुस्कान है।
किडनी से संबंधित समस्याएँ न केवल व्यक्ति के रोज़मर्रा के कार्य को प्रभावित कर सकती हैं, बल्कि व्यक्ति की शारीरिक क्षमता पर भी इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। बता दें कि किडनी का काम हमारे शरीर में ब्लड को फ़िल्टर करना होता है। ऐसे में किडनी से जुड़ी समस्या ब्लड फ़िल्टर करने की प्रक्रिया को प्रभावित कर सकती है। ऐसी एक समस्या है Chronic Kidney disease. इस डिज़ीज़ को क्रोनिक किडनी फेलियर भी कहते हैं। जब कोई व्यक्ति Chronic Kidney disease से ग्रस्त होता है तो उसके शरीर में खून फ़िल्टर नहीं हो पाता और यह समस्या भविष्य में और गंभीर रूप ले सकती है। इसके इलाज के तौर पर डायलिसिस विकल्प मौजूद होता है। वहीं किडनी ट्रांसप्लांट के माध्यम से भी इस समस्या को दूर किया जाता है। Bollywood actress Jaquelin Fernandes इस समय बुरे दौर से गुजर रही हैं। ठग सुकेश चंद्रशेखर से नाम जुड़ने के बाद से ही जैकलीन फर्नांडिस की नींदें उड़ी हुई हैं। सुकेश की वजह से ही ईडी की निगाहें हर पल अब जैकलीन फर्नांडिस पर ही हैं। इस बीच उनके हाथ से कई प्रोजेक्ट्स भी छूटते जा रहे हैं। कुछ हफ़्ते पहले ही सलमान खान के overseas event the bang tour से भी वो दूर ही नज़र आईं। अब सुनने में आ रहा है कि अक्किनेनी नागार्जुन की much awaited film the ghost से भी उनका पत्ता कट चुका है। बता दें कि इस सौ करोड़ी फ़िल्म में जैकलीन लीड रोल में नज़र आने वाली थी, लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर है। तमिलनाडु के Arignaar Anna प्राणी उद्यान में स्वास्थ्य कारणों से एक मादा तेंदुए और एक शेर की मौत हो गई। एक वरिष्ठ अधिकारी ने मंगलवार को बताया कि दोनों की मौत से पहले पशु डॉक्टरों ने उनके कोविड से संक्रमित होने की पुष्टि करने के लिए उनके नमूने लिए थे। चिड़ियाघर के एक वरिष्ठ अधिकारी ने पीटीआई भाषा से कहा कि 18 वर्षीय मादा तेंदुए का नाम जया था और उसकी मौत ज़ाहिर तौर पर सांस लेने में परेशानी के चलते हुई। उन्होंने बताया कि पाँच वर्षीय शेर का नाम विष्णु था और उसकी मौत भोजन नलिका में परेशानी की वजह से हुई। दरअसल, चिड़ियाघर के करीब सत्तर कर्मियों में कोरोना वायरस के लक्षण दिखे हैं और वे पृथकवास में हैं।